नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज ये लैपटॉप जो है ढाई साल यूज हो चुका है, तो आज इसका मैं रिव्यू करने वाला हूं कि अभी इसकी परफॉर्मेंस कैसी है, क्या क्या चीजें इसके अंदर खराब हो चुकी हैं, पहले क्या खराब हुई थी और आगे क्या चीज और खराब होने वाली है। ये सारा क्लू मैं आपको दे दूंगा कि ढाई साल यूज करने के बाद ये जो मॉडल है Acer Aspire E double one model है, जो कि चौदह से पंद्रह हजार रुपए की रेंज में आ रहा है। अलग अलग वेबसाइटों पे अलग अलग रेंज है जो इसी बीच में रहती है। तो ये अगर आप आज की डेट में खरीदते हैं तो आपके लिए कैसा रहेगा, मैं आपको पास से दिखाऊंगा कि इसके की और इसका माउस पैड, डिस्प्ले, अंदर जो प्रोसेसिंग है, ये सारी चीजें और बैटरी अभी पुरानी वाली है नई वाली है, ये सारी चीजें इस वीडियो में आपको पता पड़ जाएंगी। वीडियो पूरी देखिएगा। और दोस्तों अगर आप हम, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहां पर क्लिक करने के बाद घंटी के बटन को जरूर क्लिक करें ताकि आपको इस तरह की और भी लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलती रहे हमेशा सबसे पहले। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो को ही शुरुआत करते हैं। यहां पर ये जो लैपटॉप है Acer Aspire E double one, ये दो कलर में आता है, ब्लैक और एक कलर ये सिल्वर जो आपके सामने है। ये बहुत ही प्यारा कलर है। इसकी जो स्क्रीन है ग्यारह पॉइंट छह इंच की स्क्रीन है, ग्यारह दशमलव छह की, दो जी बी रैम है इसमें और पाँच सौ जी बी की एक हार्ड डिस्क भी दी हुई है। तो यहां पर अब मैं आपको इस लैपटॉप के ऊपर ही फोकस करके दिखाता हूं इसकी अलग अलग चीजें और इसके जितने भी सॉकेट हैं ये सारी चीजें। तो दोस्तों यहां पर लैपटॉप है सिल्वर कलर का, एसर का इस पे logo भी है और ढाई साल इसे वो यूज किया है। अब मैं बता दूं, यूज करने वाला जो व्यक्ति है वो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, इसमें कोडिंग भी करता था, विजुअल सी सी प्लस पर भी कोडिंग करता था और भी काफी सारी मल्टीटास्किंग करता था। तो समझ लो ढाई साल उसने यूज किया है, फिर उसने एक और भी एडवांस लैपटॉप खरीदा है। तो यहां पर इसकी जो क्वालिटी है, पहले तो आप ये देख लीजिए यूज करने के बाद भी कितना सही है ये। और लैपटॉप वैसे मेरे हिसाब से एक बार खुल भी चुका है, क्योंकि मैं देख रहा हूं इसके पोर्ट्स और यहां पे कुछ कागज चिपका हुआ है, तो एक बार खुल भी चुका है। अब यहां पर इसके पोर्ट्स हैं, सारे जितने भी पोर्ट्स दिए गए हैं सभी पीछे की तरफ हैं, ये पीछे की तरफ सभी पोर्ट्स दिए गए हैं। यू एस बी लगाने का दो सॉकेट है, इंटरनेट कनेक्शन का, ये चार्जिंग, ये जो है चार्जिंग पॉइंट भी पीछे दिया हुआ है। अब साइड में देख लेते हैं क्या है।
साइड में हेडफोन जैक है और एस डी कार्ड लगाने का ऑप्शन है। नीचे की तरफ ज़्यादा कुछ नहीं दिया है, कुछ भी नहीं है। इस साइड चलते हैं, इस साइड भी कुछ नहीं दिया है। तो यहाँ पर आपको एसर का logo मिल जाता है, काफ़ी अट्रैक्टिव है, एप्पल की तरह है। इसका जो कलर बहुत ही प्यारा है। और मैं आपको दिखा दूं, यहां पर आप देख रहे होंगे पावर का बटन है, यानी जब स्टार्ट होता है ये पावर का बटन है, जब स्टार्ट होता है तो नीली बत्ती जलती है, और ये जब चार्जिंग होता है तो ये रेड बत्ती जलती है, ऑरेंज। ये चार्जिंग पॉइंट है, मैंने बता दिया आपको, ये चार्जिंग पॉइंट है, इंटरनेट कनेक्शन है, दो यू एस बी लग सकती हैं और एक ये पोर्ट है। तो अब तो अब इसके साथ क्या क्या चीज मिला था दोस्तों? उस टाइम पे इसके साथ ये कैरी बैग मिला था और एक ये चार्जर मिला था। चार्जर तो दूसरा खरीदा गया है क्योंकि चार्जर भी खराब हो गया, चार्जर मुझे इसके साथ वाला नहीं लग रहा, दूसरा है चार्जर। और ये लैपटॉप एक बार खुल भी चुका है। अब देखते हैं इसके अंदर और भी चीजें। तो मैं इसको ओपन करता हूं। ओपन होने पे लैपटॉप कुछ इस तरह का है। ग्यारह दशमलव छह इंच की इसकी स्क्रीन है, दो जी बी रैम है, पाँच सौ जी बी की हार्ड डिस्क है, two point one six gigahertz Intel Celeron N twenty eight four zero processor है। और ये दोनों वर्जन में आता है, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में और डॉस में। इसके साथ विंडो पड़ी हुई नहीं आती, आपको अलग से डालनी पड़ती है। तो ये स्क्रीन है, कैमरा भी दिया गया है यहाँ पे सामने की तरफ। इंटेल का प्रोसेसर है, यहां पर आप देख रहे हैं aspire ई डबल वन। थोड़ा सा मैं और पास कर दूं और यहां पर दिखाऊं मैं आपको, कोई भी बटन नहीं घिसा है। और यहां पर दिखा दूं तो यहां पर इस लैपटॉप की डिटेल है, Aspire E double one, two G B D D R three L memory, Intel graphics card, पाँच सौ G B hard disk, Celeron processor N twenty eight four zero. Mouse pad कह लीजिए इसको, ये बिल्कुल खराब हो चुका है, बिल्कुल काम नहीं करता, इसको बदलवाएंगे तो काफी कॉस्टली पड़ जाएगा। बटन अभी इसमें सारे काम कर रहे हैं, एक दो को छोड़ के, दो बटन काम नहीं कर रहे।
एम और वाई, ठीक है। ये पावर का बटन है, यहां पावर करूंगा तो वो जो मैंने पीछे से दिखाया था ब्लू लाइट जल जाएगी, और ये जब चार्जिंग का है तब का है। तो यहां से मैं वन टच में, वो देखिए ब्लू लाइट जल गई और ये ऑन हो गया। ऑन होने में ज्यादा टाइम नहीं लगा था, दो जी बी रैम वाले कंप्यूटर लैपटॉप जितना टाइम लगाते हैं ये उतना ही टाइम लेता है, क्योंकि इसका माउस पैड खराब है। मैं आपको दिखा देता हूं, यहां से कुछ भी नहीं हो पाएगा, तो मैं वैसे ही की से ही काम कर रहा हूं। हैं। अब मैं एक अलग से इसमें माउस जोड़ देता हूं। ये देख लीजिए, मैं एक अलग से माउस जोड़ता हूं ताकि आसान हो जाए काम। अब मैं इसके अंदर की कॉन्फ़िगरेशन दिखा देता हूं आपको। यहां से जाएंगे, पीसी इंफॉर्मेशन में जाएंगे और यहां पर इसकी पूरी डिटेल आ गई। अब मैं आपको पास से दिखा देता हूं। इस इसमें विंडो एट प्रो पड़ा हुआ है, दो जी बी रैम जैसे कि मैंने बताया था, Intel Celeron C P U N twenty eight two point one six gigahertz, ये सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। इस समय ये चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये का मिल जाएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगेगी, अभी भी ये जितने भी लॉक हैं ये सब सही हैं, अभी भी इसको बहुत ही अच्छी तरह से यूज किया गया है, बहुत ही अच्छी तरह से, किनारे कहीं भी ये लगा नहीं है कहीं भी।
दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपने जो सजेशन है वो जरूर दीजिए। मैं सभी कमेंट्स को पढ़ता हूं और उसको अप्लाई भी करता हूं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।